मिर्जापुर में थाना विंद्या चलन तर्गत ग्राम जासा बगहौर में मिले यूवक किशव की घटना का पुलिस ने खुलाशा किया है पुलिस ने इस मामले में दो अभियुक्तों को गिरफतार किया है जिनके पास से हत्या में प्रयुक्त समान बरामद हुआ है देखिया मेल समबादाता तौसीफ एहमत की रिपोर्ट यह बताया, यह निकल गया आया कि अमितेश शेंग पास तारीफ को निकला था अपने घर से जमशेंपूर ताटा साइट जाने के लिए ट्रेन पे बैठा विद्धाचन में लेकिन मिर्जापूर जाके वो उतार गया बिर्जापूर में अपने परिवार जानों को फोन किया स्टेशन से किम्शूर लेने आईये परिवार से कोई आया निक, कोई यह आटो रिक्षा वगिरा पकड़के यह चला गया अपने गाउं की तरफ निकला लेकिर अस्ट बुजाप स्टेंड पर जाके वहां पर उतर गया अस्ट बुजाप पर यह दोनों यूवक वहां पर थे अमित और निहार वही पे इनके बीश में बाक्षित होने लगी अमित विक्रम सिंग और ये मृतक ये परीचित थे, ये रिष्टे में पटिदार भी लगते थे, इनको ये ग्यात हुआ हत्यारों को कि इसके पास 22,000 रुपे हैं, इस पैसे को लेकिन के बीच में विवाद हुआ, मोडर साइकल से जो मृतक है इसको ये लेके गए और गमशे से ले जाके घटन अस्तलता, वहाँ पे गमशा से इसका गर्दन दपा के उसके विरुत्यू कारीत कर दी जमी पे पिक लिया, और इसका जो मृतक है उसका पर्स था, बैक था, एटियम कार्ट अधार ये सब लेके चले गए बहुत ही मैनुवल अधार पे, एके कड़ी को ज अधिवारा जो बैक था, आठ हजार रूपे है, मृतक के पास जो लिये थे वो परामत कर लिया गया है, और साथी साथ घटा में शामिल, जो मोटर साइकल थी और एक कार थी, वो ही पगड़ लिया गया है, इस घटना को सबलता पुर्दर का नावरन करने वाली हमारी एसो थाना विंध्याचर की टीम को 25,000 रूपे इनाम से प्रोष्कृति किया जा रहा है और इन लोगों पर अगरिम करवाई की करा है